और आईटी के केंद्रीय कैबिनेट मंत्री अश्विनी वैष्णव जी। अश्विनी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और हमने देखा कि आपका कोई भी मंत्रालय हो उसको जी ट्वेंटी से बहुत कुछ मिला है।
नमस्कार।
कॉरिडोर से रेल मंत्रालय को अब आप क्या देख रहे हैं कि कितना कुछ मिला है और कितनी सफलता?
ये बहुत ही महत्वपूर्ण कॉरिडोर बना है। इसमें भारत से मिडल ईस्ट, मिडल ईस्ट से यूरोप और यूरोप से अमेरिका, शिपिंग और रेल के कॉम्बिनेशन से ये माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी का बहुत बड़ा विजन है, जिससे कि ट्रांसपोर्टेशन और ट्रेड को नई सुविधाएं मिले, एक नया रूट मिले, एक ऐसा रूट मिले जो कि यूरोप और भारत के बीच की दूरी को बहुत कम कर दे। तो ये बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण विजन है। इससे भारत की कंपनीज को इन सब देशों में जब प्रोजेक्ट्स लगने लगेंगे तब उसमें काम करने का मौका मिलेगा और भारत को रेलवे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ाने का एक मौका मिलेगा। साथ ही साथ इस कॉरिडोर के साथ एक कम्युनिकेशन कॉरिडोर भी स्थापित होगा। वो कम्युनिकेशन कॉरिडोर से भारत के और मिडल ईस्ट के और यूरोप के बीच में कम्युनिकेशन के नए साधन खुलेंगे।
अश्विनी जी, डिजिटल इंडिया की बात इस बार बहुत हुई है और बहुत सराहा गया, और आपने भी ये कहा था कि अगर हमें डिजिटली आगे बढ़ना है तो एक एक करके नहीं, हर एक देश को आगे आना होगा और जी ट्वेंटी में हम इसकी बात करेंगे। कितना इस पर हल निकल पाया डिजिटली जब हम एक साथ आने की बात करते हैं, और कैसे यूपीआई और डिजिटल इंडिया को सराहा गया जी ट्वेंटी में, आप कैसे देखते हैं?
जी ट्वेंटी के हर देश ने, हर एक देश ने भारत के डिजिटल इंडिया में बने इंडिया स्टैक, जिसको आज हम डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर यानी डीपीआई बोलते हैं, इसको एक्सेप्ट किया है, रिकॉग्नाइज किया है और इसकी वैल्यू को अपने देश में समझा है। इतना अच्छा एक्सेप्टेंस मिला है कि इसको Delhi Declaration में शामिल किया गया और एक फ्रेमवर्क बना गया कि जो भारत में चीज़ बनी, जो टेक्नोलॉजी भारत में बनी, उसको मान लीजिए यूरोप के किसी देश में कल लेके जाना है तो उसके लिए एक स्टैंडर्ड्स की बॉडी होनी चाहिए, तो स्टैंडर्ड्स का फ्रेमवर्क बना। उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए एक व्यवस्था होनी चाहिए, तो उस, उस इम्प्लीमेंटेशन की व्यवस्था का एक बना, वन फ्यूचर अलायंस बनी। और दुनिया ने प्रधानमंत्री जी के इस विजन को एक्सेप्ट किया कि फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए डिजिटल इंडिया के अलावा और कोई साधन नहीं हो सकता। जिस तरीके से पीएम साहब ने गरीब से गरीब व्यक्ति के हाथ में टेक्नोलॉजी के माध्यम से बैंक को पहुंचा दिया, वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
मैन्युफैक्चरिंग सेंटर बनना बहुत बड़ी बात है। अगर आपके देश में ही मैन्युफैक्चरिंग होती है तो आप रोजगार भी दे रहे हैं, अपने देश को आगे भी ले जा रहे हैं। और ये इस जी ट्वेंटी में कहा गया कि इंडिया एक नया मैन्युफैक्चरिंग सेंटर बन रहा है, कितनी मदद मिलेगी और कैसे इसमें काम किया जाएगा, कैसे मंत्रालय इसमें काम करेगा, और जी ट्वेंटी में कितना सहयोग मिला बाकी देशों से?
जी ट्वेंटी में इस चीज़ को रिकॉग्नाइज किया गया कि प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी के फॉरेन पॉलिसी, जिस तरह से उन्होंने इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी इंप्लीमेंट की और जिस तरह की रिफॉर्म्स किए देश में, उससे भारत को एक ट्रस्टेड वैल्यू चेन पार्टनर की तरह एक्सेप्ट किया गया है। ट्रस्टेड वैल्यू चेन पार्टनर का ये मतलब हुआ कि न केवल मैन्युफैक्चरिंग बल्कि ऑल्सो बल्कि उसमें डिज़ाइन भी इंक्लूडेड है। जैसे टेलीकॉम का अगर उदाहरण लें तो अमेरिका में एक प्रोग्राम चलता है rip and replace programme. Rip and replace में क्या होता है कि जो ऐसे टेलीकॉम इक्विपमेंट जो कि नॉन ट्रस्टेड देशों से आते हैं उनको हटा के ट्रस्टेड देश के इक्विपमेंट को लगाया जाए। तो इस जी ट्वेंटी के दौरान भारत के टेलीकॉम इक्विपमेंट जो डिज़ाइन हुए हुए भारत में, मैन्युफैक्चर हुए भारत में, उनको अमेरिका के टेलीकॉम सिस्टम में लगाया जाए, यानी भारत से टेलीकॉम टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट होके अमेरिका में लगे, इस तरह का भी अग्रीमेंट हुआ है। और जी ट्वेंटी में आपको एक ही उदाहरण दे रहा हूँ, डीपीआई दूसरा उदाहरण है, मिडल ईस्ट और यूरोप का रेल शिपिंग कॉरिडोर दूसरा तीसरा उदाहरण है। एक तरीके से भारत के विजन को, भारत की टेक्नोलॉजी को डेवलप करने की क्षमता को दुनिया भर ने स्वीकारा है।
अश्विनी जी, बातचीत जब बाइडेन के साथ हुई है तो एक साझा करार भी हुआ है कि सिक्स जी को लेकर कैसे काम किया जाए, यूनाइटेड स्टेट्स के साथ हम कैसे काम करें। और टेक्नोलॉजी को प्रधानमंत्री हमेशा कहते रहे कि एक सबसे बड़ा माध्यम है अगर आपको किसी भी क्षेत्र में क्रांति करनी है, किसी भी देश को आगे लेकर जाना है। सिक्स जी पर यूनाइटेड स्टेट्स के साथ कैसे काम हो रहा है?
बहुत ही महत्वपूर्ण समझौता हुआ है। भारत सिक्स जी अलायंस, जो कि एक ऐसी अलायंस बनी कुछ ही महीनों पहले माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसको लॉन्च किया था। इस सिक्स जी अलायंस में, भारत सिक्स जी अलायंस में एकेडमिया है, रिसर्चर्स हैं, इंडस्ट्री है, गवर्नमेंट है, बहुत सारे बहुत सारे लोग जुड़े हैं, जिससे कि जब अगले जनरेशन की सिक्स जी की जब डेवलपमेंट हो तो वो डेवलपमेंट में भारत का बहुत बड़ा योगदान रहना चाहिए। उस भारत सिक्स जी अलायंस के साथ अमेरिका की नेक्स्ट जी अलायंस है, जिसमें उनकी सारी टेलीकॉम इंडस्ट्री जुड़ी हुई है और सरकार की तरफ से, अमेरिकन गवर्नमेंट की तरफ से भी उनके ऑर्गेनाइजेशंस जुड़े हुए हैं। उन सब ने मिलके दोनों भारत सिक्स जी अलायंस और नेक्स्ट जी अलायंस अमेरिका का मिलके सिक्स जी का डेवलपमेंट करेंगे, ये तय हुआ। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है देश के लिए और हमारे हमारे जो टेक्नोलॉजी डेवलप करने की क्षमता है इसका एक रिकग्निशन है।
अश्विनी जी, कूटनीति जो भारत की रही इस जी ट्वेंटी में, उसकी तारीफ हर ओर हो रही है। हर कोई तारीफ कर रहा है कि आप बिना नाम लिए भी इस बार आपने कई ऐसे मसले थे जिन पर बातचीत की। अभी अभी खबर आई कि कैसे इटली, क्योंकि उस बेल्ट का कहीं ना कहीं हिस्सा था जो चाइना बिल्ट अप कर रहा था, लेकिन संकेत दिए जा रहे हैं कि वो उससे अलग हो सकता है। ये आप मान रहे हैं कि जी ट्वेंटी का ही ये नतीजा है, जिस तरीके से हम लोगों ने काम किया, हमने ये आयोजन किया, कि हमें संकेत मिलने भी शुरू हो गए हैं, चाइना को एक बड़ा झटका लगना अब शुरू हो चुका है।
बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आज जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी को पूरी दुनिया में एक ऐसे एक्सेप्टेबल लीडर की तरह माना जा रहा है जो कि स्टेट्समैन है, जो जब कुछ भी बात बोलते हैं तो उसको दुनिया ध्यान से सुनती है और उसको एक्सेप्ट करती है, क्योंकि पीएम साहब के विजन में सबको एक साथ लेके चलना और सबका विकास एक साथ हो, सबका विश्वास जुड़े, वो उनके विजन का इनहेरेंट पार्ट है। जी ट्वेंटी में कई जगह ये शब्द, ये फ्रेज उपयोग में आया, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। तो इस तरह के, जब इस तरह की लीडरशिप किसी देश से विकसित होती है, निकलती है, तो सारी दुनिया उसको एक्सेप्ट करती है। आज बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के कंपैरिजन में मिडल ईस्ट, यूरोप, अमेरिका और भारत का जो कॉरिडोर रेल और शिपिंग का बना है, ये बहुत एक महत्वपूर्ण रीअलाइनमेंट ऑफ ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स है।
अश्विनी जी, जब हम बात टेक्नोलॉजी की करते हैं तो वो आम व्यक्ति से जुड़ा हुआ होता है, लेकिन जब वो जी ट्वेंटी के सम्मेलन को देख रहा है, जब आप बात कर रहे हैं पेपर की बात कर रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स में इस तरीके से काम हुआ है, काम होगा धरातल पर, मैं चाहूँगी कि आप एक बार सरल तरीके से बताएँ कि आम व्यक्ति, क्योंकि पीएम ने जब इंटरव्यू दिया उस दौरान भी ये कहा कि जो जी ट्वेंटी हो रहा है उसका जो असर है अंतिम छोर में खड़े व्यक्ति तक भी पहुंचेगा, विकास ऐसा आपको वो बयार बहती हुई दिखाई देगी। कैसे आप देख रहे हैं कि हर एक व्यक्ति तक इसका असर होगा जो जी ट्वेंटी भारत में हमने सक्सेसफुली ऑर्गेनाइज किया है, जो करार हमने बाकी देशों के साथ किया है, वो उसका जो रिजल्ट है हर व्यक्ति को मिलेगा यहाँ पर?
जिस तरीके से विश्व ने, सारी दुनिया ने भारत को और प्रधानमंत्री जी की लीडरशिप को एक्सेप्ट किया है, उसका परिणाम ये होगा कि दुनिया के हर multilateral, bilateral, international investment bodies, इन सब में भारत की बात को क्लियरली सुना जाएगा, भारत के पक्ष को समझा जाएगा और इससे इन्वेस्टमेंट आएगा भारत में, नई मैन्युफैक्चरिंग की कैपेबिलिटीज आएगी, उससे रोजगार बढ़ेगा, रोजगार से लोगों की इनकम बढ़ती है, एक तरीके से नया टूरिज्म आएगा, भारत के कल्चर को एक्सेप्टेंस मिलेगी, भारत के प्रोडक्ट्स को, जैसे टेलीकॉम का उदाहरण दिया मैंने आपको, तो इन सब चीज़ों से भारत के टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट करने का मौका मिलेगा, तो उससे एक अच्छी इकोनॉमिक ग्रोथ के पोटेंशियल बनता है। और दुनिया में विश्व और जो दुनिया में जब भारत को बराबर की तरह माना जा रहा है कि हाँ ये देश ऐसा देश है जो समावेशी है, इंक्लूसिव है, सबको साथ लेके चलने वाला देश है, तो ये ट्रस्ट कई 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 वर्षों तक, कई डेकेड्स तक भारत को इसका बेनिफिट मिलता रहेगा।
अश्विनी जी, पीएम ने जिक्र किया कि हमने पहले दिन से काम किया था कि दृष्टिकोण को बदला जाए, इसीलिए हमने जी ट्वेंटी अलग-अलग राज्यों में भी रखा, वहां तक भी विदेशी मेहमान जाएं और समझें और देखें। आपने पहले भी कई ऐसे इंटरनेशनल फोरम्स पर समारोह देखे होंगे, बाकी देशों में भी गए होंगे, यहाँ पर भी कुछ हुए या कभी किसी और देश के राजदूत से से मिले हैं। क्या लगता है कि दृष्टिकोण बदला तो चीजें कितनी बदल गई हैं, और बदलते दृष्टिकोण के साथ में अब भारत के साथ में जो देश शायद पहले ना आना चाहते हो अब वो आ रहे हैं, तो स्थितियां भारत के लिहाज से कितनी बदल गई हैं?
भारत के 60 शहरों को दुनिया के सभी लीडर्स ने आके देखा, कितनी बड़ी उपलब्धि है, आप सोचिए।
हम्म।
आप हमारी जो विविधता है, हमारे देश में जो अलग-अलग तरह के कल्चर है, अलग-अलग तरह के व्यंजन है, अलग-अलग तरह की भाषाएं हैं, इन सब को दुनिया ने जब देखा और एक्सेप्ट किया कि इस तरह की विविधता के बावजूद देश एक सोच के साथ, एक क्लैरिटी के साथ अपने फ्यूचर को बिल्ड कर रहा है, बहुत ही बड़ी उपलब्धि है।
हम्म।
और अब ये आप देखिएगा आने वाले समय में हर एक जी ट्वेंटी में भारत का ये मॉडल सब जगह चलेगा। मैंने तो सुना है कि ब्राज़ील ने भी कहा है कि आ, सभी शहरों में किया जाएगा, अमेरिका ने भी कहा है कि आने वाले समय में जी ट्वेंटी में आ, सभी शहरों को इसका मौका मिलेगा होस्ट करने का।
और उसका सबसे बड़ा कारण मुझे ये लगता है कि यही है कि हम अलग-अलग काम नहीं करते हैं, हम एक साथ लेकर चलने में भरोसा ज़्यादा रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अश्विनी जी आपका जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए। तो जी ट्वेंटी में भारत की ताकत, भारत का दमखम सबने देखा और उसके बाद में अब नतीजे आने भी सामने शुरू हो चुके हैं।